अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर ज़रूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए करें आपको येर खिए भी ये विडियो विपड़ में। यह वाली शारी देखे मेडम, बिल्कुल नई डेजान की है, आजका लिसी का फेशन चल रहा है अरे, अब हमारी कोई उमर है फेशन करने की, आप कोई सीधे सादे धंकी अच्छी से सारी दिखाई है ठीक, मैं दूसरी दिखाता हूँ यह देखे है, विल्कुल लेटेश प्रसंद लिया, यह देखे है बोलो गायतरी, कैसी लगी? यह अची है तो लेह लो ना वैसे मुझे यह कोई आस प्रसंद नहीं आई ऐसा करती है, तुसरी दुकान बे जाती हूँ वहाँ के साड़िया मुझे गाद अची लगी थे सुम्ये, जड़ा रुकिये सुम्ये, जड़ा रुकिये यह सुम्ये न सुम्ये, सुम्ये जड़ा अरे रुकिये तुसरी अरे रुकिये तो सही तो तो राइस्री, राइस्री По-art, по-art, по-art! По-art, up! По-art! Rukyai! Rukyai! Rukyai, Rukyai! अरे, काम के अरे! अरे! रोकěा ना! मूकि pakai! अरे वहाँ कौई निया! काank decrease. और फॉही निया! काईती! क्या जरूराथी? मैं पुछती ओ अफिर क्या जरूराथी? मौल में जाकर तमाशा करने की?! शेहर में सारे लोगों को पता चल गया है किशा बेटा जर्ण आराम से बात करो एक तो पहले सी इतनी सहम ही हुई है और उपर से तुम मुझे मेरी सास के साथ किस तरह बात कर नीचा है या आपको मुझे सिखाने के बिल्कुल ज़रत नहीं है ना आप उने वहां ले जाती ना ये सारा तमाशा होता अच्छा तो ये भी हमारी गलती है कि हम इने साथ ले गए जलो रीना यहां रहकर और बेज़ती नहीं करवानी है चलो माया तुम भी चलो बतानी कैसी बहु है अब मुझे भी चलना चाहिए आप प्लीज अपना खियाल रखिएगा एक में दो शर्ट मैं भी चलो चलिए अब बताँ क्या वह था तीपाई मैंने है मैंने क्या माँ बताओ प्लीज माँ कुष्णी तीपक मुझे लगता है इनका दिल अब इस घर से भर गया है क्यों न हम इन्हे वृददाश्रम बेज दे कम से कम इनका टाइमपास तो हो जाएगा ना अगवान के लिए मुझे अखेला चोड़ दो माँ मेरी बात तो सुनो माँ माँ कर दिया ना माँ को नाराज तुम क्यों हमेशा जेहर उगलती रहती हो क्यों हर पदी को अपनी पत्नी नागिन ही लगती है अगर इतना ही शौकता अपनी मा की गोद में बैटने का तो मुझसे शादी क्योंकि इशा जस शड़ा चलाओ मत तुम्हारी माँ को इस गर से जाना नहीं है ना ये घर गिर्वी है कभी भी निलाम हो सकता है क्या ये बात ये जानती नहीं है तब क्या होगा देखानेक हमेशा डिफेंस मत छोड़ना अपने डिफेंस को एकदम स्ट्रॉंग रखो एकदम स्ट्रॉंग और दूसरी बार जब तुम अटाइक करते हो तो अटाइक करते समय है अपने मुख्ये को अपने चेहरे के पास रखना ऐसे और यहां से अटाइक करो यहां से अटाइक करो ताके तुम अटाइक ही कर सको अर सामने वाले कुँ मुका न मेले तुमारे चेहरे पर अटाइक करने का ओकी से कुआँ Come on... Come on अटाइक! यह दाट्स गड़! सर्थ सॉरी सब लगी तो नहीं? नहीं इससे एक सब अगवार मिलता है सब अगवार मिलता है सर्थ एक सेकेंड कले पर अधिया दर्वाजे के तरफ गया तुमारे मुक्के न भजे ठेर कर दिया सो नेवर लूज या कॉंसेट्रेशन, ओके? फोकिस सर्थ आप हग जाए सर्थ इसकी यह हिम्मत इस मुक्के का बदला में लूँगा अनरेडी पैलाल क्या कर रहा है तुमारी ढर से हमारा यह नया साती भाग जाएगा नया साती? हाँ यह निखिल है बहुत जल्दी यह हमारे CID टीम का इस्सा बंदे वाता है सर आप जरूर फ्रेडी सर है ना? हाँ फ्रेडी लेकिन तुझे किसा बता? सर बहुत सुनाया आपके बारे में सर आप जोग बहुत अच्छा सुनाते हैं बेटे एक बार CID में आजा इतने जोग सुनाऊगा कि हसना भूल जाएगा अलो हाँ क्या? कहांपे? ठीक है हम लोग अभी पॉर्स्टेम हाँ सलो प्रेडी एकनाय केसा है सर मैं भी तरूँ नेक अभी तुम्हें थोड़े प्रैक्टिस की जुरत है सर सिया ओके सर अब CID ऑफिसर बनने का मेरा सपना बहुत जल पूरा हाजाएगा यस यस काफी खुण बाहा है सर गायतरी जी को होशा गया है गायतरी जी का गाव तो काफी चोटा है यह खुण उनका नहीं हो सकता काहितरी जी कामरे में खुण पड़ा है काहितरी जी कामरे में खुण पड़ा है तो आप लोगों ने गोली चलने की आवाज सुनी और बागते बागते यहाँ पर आए इसलिए शायद काहितरी जी के पास गन है जी नहीं तो फिर आपने यह कैसे सोच लिया कि वो गोली चला के खुदकुशी कर रही हो और पता नहीं क्यों सर शायद टेंशन की वज़ा से ऐसे ही खयाल मेरे दिमाग में आके है आप कह रही थे कि गायतरी जी काफी अकेला पन में अहसूस कर रही है वो अकेली रहती है इस घर में जी हाँ सर तो फिर कौन गुजा ता उनके कमने में कोई भी नहीं सर कोई तो था तभी इतना सारा फोन पड़ा यहाँ पे गोली चलने की आवाज आई थी किसी को तो कौन ही नगी है सर अगर यह अलमारी तो ख़ली पड़ी है कहीं है चोरी का मामला तो नहीं है तो बढ़ से नहीं देखना अलमारी कंदर से कुछ गाय बढ़ा है मा के पास आकर ऐसा है ही क्या कि चोरी हो जाए मैं देखता हू पैसे मा का मंगल सूतर कंद अचा हे अगर यह अगर यह पैसे मा का मंगल सूत्र आप किसी छोड़ दिया आल यह तो पता करो यह चोर पागा तो भागा कैसे है कि यहां से भागा है वो सबस्टे करें में अवर सर, यह देखिए, यहाँ पर यहाँ पर यह देखिए, दिवार पर खुन लगा है सर, इसका मतलब वो आजबी दिवार फान के चला गया, तेखते हैं दिवार फान के किदर गया है यह दो मुझे अजब है, यहाँ यहाँ अजब है कि अटेखिए लिए भाग पारो प्रॉटिए अए राग गया है मैं कारटीए, प्रॉटिए! अना सारा हून को पलिक यह था? अ मैं कारट कि यहानक मौत है कि चेरे के तो चिठरे उड़ गए जाया है तो अदमी का ऐसा हाल हो सकता है फिकिन सर इस हाल अपने आदमी यहां तक पहुंचेगा कैसे इस इतने अटेख मैं है यह देगा तो तह सीने पर भी कोली मारी है यह कार्चक कर दे कि यहां पहुंचकर इसने गाड़ी में भैठकर भागने की कोशिश कियो गए और तभी खुणी ने इस पर दूसरी गोली चला दी गर पे भी गोली मारी गई इस ही के ओपर सीने पे पर यहां तो इसका मूही उड़ा दिया गया वैसे अगर इसके सर पर गोली नहीं लगती तो भी आदनी मारी जाता है सीने पर जो गोली लगी है जुक्या है लो भाई गन तो मिल गई गन पावडर के इसमेल है इसका मतलब थोडी देर पहले ही तीन गोलियां चलिया और तीन गोलिया अभी भी रिवाल्वर में है तो अगर एक गोली, क्यानी सीने वाली गोली कमरी के अंदर चली, तो गायतरी जी को अच्छे से मालूम होगा है कि किस ने किया है। ठीक है, तो गायतरी जी से ही पूछ लेते हैं, किस की लाश है है और खोनी कौन है। गैतरी जीँ, कमरे में गोली चली है तो आप ने चलाई होगी ना कमरे कोई होड थाणी जी, गोली मैंने ही चलाइथी आप ने ही चलाई है? ढुग जो लगी एक बात Tho साफ होगी आपने पहले भी कभी गोली चलाई है वो पर भी कैसे चलाई है हम और कन कहा से है यापके हाथ? कन चोर के हाथ में थी जैसे मैं कमरे में आई मैंने देखा मेरी अलमारी में से एक आदमी कुछ चुरा रहा था आपकी बहु तो कह देती थी कि आपके पास कुछ भी नहीं है एक दम कंगाल हैं तो फिर ऐसा क्या था उस अलमारी में जो जो चुराने अ thì में उससे देख कर बहुर डर गई कि वो मुड़ा और मैंने डर कर भार उसे धकका दे दिया वा डर कर पास चिल्ला ही नहीं डर कर आप ने उसे धकका दे दिया उसके हाथ में गन थी वो गोली चला नहीं वाला था कि मैं उसकी तरफ जप्ती इस छीना जप्ती में गोली चल गई और उसे लग गई खोली लगी? चोर को? लेकिन वो मरा नहीं उसने मुड़ के मुझे भयाना काको से देखा मैं डर गई और बेहोश हो गई उसके बाद मेरे कुछ याद नहीं आप बेहोश हो गई तो ये ये चोट चोट कैसे लगी आपको? जब मैं बेहोशी के हालत में गिर रही थी तब लग गई होगी अच्छा आपको ये तो याद होगा के चोर को गोली कहां लगी थी? सीने पर गादरी जी चोर के चेहरे के जित्रे उड़ गए है उसके चेहरे पर भी बूली चलाइ गई है नहीं ऑफिसर गोली तो उसके सीने पर ही लगी थी कम्रे में और कॉन थी? ज़ चोर के पीछे पीछे भागा और उस आद्मी ने चोर को एक और गोली मारी जिसके वज़े से उसकी मौथ हो गई अभीजीद, जो आदमी मरा है पताने वो आदमी चोर था भी या नहीं है, वो तो यह कह रही है कि वो चोर था आपको मालू है उसके लाश आपके गर के बार पढ़ी भी मिली? मैं तो कमरे में बेहोष पढ़ी थी उसे कैसे पता हो? क्या आपने उसादमी को पहले कभी देखा था? कभी नहीं उजीद, वो चोर नहीं था चोर अपने साथ जारत है और गंवन नहीं रखते अगर कोई बड़ा हाथ मारना हो तो शायाद रख भी सकते ठीक के रहो लेकिन इतना बड़ा चोर होता तो यह मामुली कर में को जाता है से इस चोर के उंगलों के निशान हमारे क्रिमिनल रिकार्द में पिनी है यार मैं जिस काड़ी में आया था वह जरूर चोरी की होगी पता करो इस काड़ी का माली कॉन है आस अब गाड़ी शिक्ट हैंपे पहुझ जाएगी सार आव पिश्वाट सेखिए सार आव पिश्वाट सेखिए सार यह कर नंबर M.A.04 B.G. 55 यह अपिकी कंपरी का का कार है यह कल से दाई है पर अवजी तक वाबिस नहीं आईगी है और आईगी बिली यह क्या बात दिर्ने सरा यह कार लेकी कॉन गया था यह बताईगी यह कुनाल ने कोई पैशान पत्र दो दिया होगा कोई आईडी राशन काड़ यह ट्राविंग लेकर आप आप एक मुन्ट के में लेकर आथ प्लीज इस नहीं बात समझ में नहीं इस गुनाल ने यहां से किराय पे गाड़ी दी वह भी चोरी करने के लिए सर यह राशनी बात दूसर पता चल रहा है राशन काड़ नकली है नकली है सर हाँ असलिए अगर राशन काड़ नकली है तो फेर इस पर इस पर रिखा हुआ एडरेस भी नकली होगा यह असली है यह नकली अब तोस एडरेस पी जाने के बाद ही पता चलेगा तो अब सब आपको कोई गलत फैमी तो नहीं हो रही है अभीजीद मैं जो बात बताता हूँ बात पक्की होने के बात बताता हूँ अब आमे तीरनी चला था बास ने ने आज तारिकाजी नहीं है ना तो मुझे लगा शायद कहीं कोई छोटी-मोटी गलती हो गई हो आपसे काम की बात करें? यह बिल्कुल इस आदमी की मौत दो दो गोलिया लगने से हुई है दो गोलिया यह कॉंसे बड़ी बात है? बड़ी बात यह है जनाथ कि जो दो दो गोलिया इस आदमी को लगी है वो दो अलग-अलग गन से चलाए गई है दोनो गोलिया अलग-अलग गन से चलाए गई है जी हैं, मैं बता दाओ यह देखो यह पॉइंट टू कैलिबर की गन से चलिवी गोली है जो मुझे इस आदमी के सीने में से मिली है और यह यह वो गन है जो आप लोग लेकर के आएं पॉइंट थी थी कैलिबर की गन जिससे इस आदमी का जपड़ उड़ गया बड़ी अजीब बात है अभीजीत किसी को मारने के लिए एक आदमी ने एक गोली एक गन से चलाई और फिर दूसरी गोली दूसरी गन से चलाई क्यों? लिकिसा गोली तो इसे गातरी ने मारी है उन्होंने का कि इसे एक गोली मारी है उन्होंने तो दूसरी गोली? किसी दूसरे आदमी ने मारी हो मतलब दो दो खोनी और मैं जानता हूँ वो दूसरे खुनी कौन है चलो भाईया केस खत्म हो गई सालूंके साब ने दूसरे खुनी को ढूंड निकला है वो दूसरा खुनी इस दुनिया में है ही नहीं है अरे सर अभी-अभी तो आप कह रहे थी कि आप दूसरे खुनी को जानते हो और आभी कह कि वह इस दुनिया में है ही नहीं हाँ देखा सर अलूंके साब ने कैसे मेरा खड़े-खड़े उल्लू बना लिया जरा चुप बैठोगे बास जिस आदमी ने इसके जबडे में गोली मारी है वो कोई और नहीं ये खुद है मतलब इसने खुदकुशी की है ये तो पता नह कि इसके उंगलियों के निशान मिले है इसने अपने उपर गोली हुंके अंदर से चलाई है आगा ऐसे अभीजीत वैसे तो ये आदमी मरने वाला ही था तो पर अबनी जान बचाने की कोशिश करने के बचाय है इसने अपने आपर ही क्यूं बोली चला ली सर चाहएद उसे तर्द बर्दास्ट नहीं हुआ होगा ये गायत्री जी सरासर चुट बोल रही है से उन्होंने करा कि उसने एक गोली मारी ऐसे तो वो गन कहा है वो गन तो ना हमें उसके घर से मिली है ना कार के पास से काम करो विशित फिर से इस गायत्री के खर जाओ और अच्छी तरह से तलाशिलो सासुमा ने जब कबूल कर ही लिया है कि खुन उन्ही के हातों से हुआ है तो फिर सोचने के बात ही क्या है अब उन्ही गिराफता क्यों नहीं कर लेते बार बार हमसे क्यों सवाल पूछे जा रहे हैं जब खुन वाय तब आप सब लोग यहां पे थे यहां पे क्या हुआ आप सब को मालूम है असली खुनी का पकड़ा जाना बहुत ज़रूरी है अग जब तक नहीं मिन जाता तब तक मतलब निख खून गायतरीजी ने नहीं किया हुटा तो अगर गुन गवाहतरीजी दे लोक। lihat इससे उन्होंने लिजो गोहने सिने मारी तो अभी तक नहींद ही लिए पिशा तुम तो वह बता रही ता क्यी गायतरीजी के पास चुराने के ल यसी खास चीज नहीं है यह है यह जो सच है कि उनके पास एसी कोई चीज नहीं है फिर भी अभी तक पता नहीं चला कि छोर यहां पर चुराने के आया था जाहि तुम मुझे समझ में निया रहा है सर आखिर वो इस घर में आया क्यो था सर आपेड़ी यह ने देखिये सरो यह यह तो चूती के निचान है आ सर इसका मतलब कोई आदमी अलमारी के अंदर चुटे बैठा हुआ था सर कमार हो गया यह देखे वही एड्रेस है जो स्राशन काट में असली है दर्वाजा पर तो ताला लगा हुआ है कर तो एक दो खाली है कर सामन भी नहीं है कर दो पासपोर्ट है तीन दिन पेले बनाए पदा नहीं असली है यह नखली है शेक करना पड़ेगा सचिन असवे तो दुबए जाने का विजा लगा है मतलब यह दुबए भागने की पूरी तायरी कर चुका था श्याहिद इसे पता चल गया था कोई इसके पीछे पड़ा हुआ है लेकिन हो कोन सकता है यह सोच रहा हूं कि भाग किसे रहा था तो लेको इस गाल में कुछ और है सर क्या चक्कर है यह एक दूसरे को जानते थे एक दूसरे को जानते थे तो फिर गयातरी जी ने इसके बारे के बदाया क्यों ने ऐस भुले हमसे जूट के बोला है मैंने कोई जूट नहीं बोला यह गन हमें चोर के लाश के पासे मिली है, आपके गर से नहीं, तो वो गन कहा है जिससे आपने कोली चले ही, कहा है वो गन? मुझे नहीं मालूप, मैंने कहा ना, मैं बेहोश हो गई थी जूट बोल रहे हैं आप, आप किसी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं माद, अभी पता चल जाएगा इगन उठाएगे, पकड़िये से, और गोली चलाएगे ओदर पकड़िये, पकड़िये, चलाएगे गोली, चलाएगे, चलाएगे आपका अपने हैं आपके, आप गोली चलाएगे नहीं सकती है तेर उस दिन कैसे चल गई गोली है? क्या तो रही हूँ, ताम तीसे चल गई थी तेर भी चलाएगे, देखिए गायतरी जी सच क्या है, वो बताएगे आप आप इस आदमी को पैजानती है? अपना लाम है इसका यह यह आदमी है जो आपके घर में चोरी करने के लिए आया था कौन है यह कुनाद? इसके गर में आपकी फैमिली के फोटोग्राफ कैसे? क्या करने आया था यह आपके गर? जवाब दीजिए तेखिए मैम, आपकी उमर का लेहाज कर रहे हैं वरना हमारे पास भी कई तरीके है मुखुलवाने की जब मैं अप्ता कुनाद बान रही हूँ तो और क्या चाहते हैं आप लोग? मुझे जेल क्यों नहीं भेज़ दे? भेज़तेंगे, जेल भी भेज़तेंगे पहले यह पता चल जाए यह कुनाल आपके अलमारी से क्या चुरा रहा चोर को चोरी करने के लिए अलमारी में घुषने की क्या जरूरत थी वो तो बार से भी समान निकाल सकता आपसे किसने कहा कि वो अलमारी के अंदर था अलमारी के अंदर से हमें जूते के निशान मिले है कुनाल का खुनी शायद अलमारी में चुपके बैठा था किसके जूते का निशाना ही है? कौने वाद नहीं? हलो? क्या? व्यूरो में किसी का फोन टैप हो रहा है? हाँ हाँ, फोन टैप हो? किसका? किसका फोन टैप हो रहे है? नंबर क्या है? 1039-57-599 मगर यह तो हमें से किसी का भी नंबर नहीं है एक में साथ काथ जी आप है? आपका फोन टैप हो रहा है? आपका फोन टैप हो रहा है? मैं कैसे बता सकती हूँ? मैं तो खुद ही हैरान हूँ कि मेरा मुबाइल काउन टाप कर रहा है वही तो, आखिर ऐसा कौन सा राज है जो आप फोन पे बताने वाली है? कोई राज नहीं है पूरी सच्चाई आपके है पूरी सच्चाई क्या है बहुत जल पता लग जाएगा सच्चेन एक काम करो पता किसका काम है कौन कर रहे है यह फोन की टैपिंग का राभी पादा चल गया उस नकली पासपोर्ट फरले का हम अश्चाई नहीं बढ़े गई यार हाँ नकली पासपोर्ट क्यों बना है évटा नगली पासपोर्ट कियो बनाया मने बतायाना थाण में शरीश इंसान मैं बनिया हूँ ुषितना पूछा जाया उसका जवाब देसंजाए इसनगीट की सभानाना इसनाता उस्सुट एक का जल में राज हो सभंभार ले Πशेमा रेसर सुट हाँ जल एक असका निः नियोग भॉज़ा है इसके लिए बनाया तुमने, क्या नाम है असका? शुनाल नाम है, असली नाम बता असली नाम है तो याद नहीं आरा है और लौश्किनी पाधरी अधास तुझे थोका देगी और आइसे तिरह असल ठकराता लेगा पाल और उसका देखर महीद है, sir. महीद, ह Quinn Aon is thisיכnit कर ऐखagon महिद다. यह आइ तो नही नहीं आव मालूम्तार. नहीं नही नहीं आवगर? नर्भा याखनी नहीं Dru a कंपानी कुछ्छ नहीं जाद दाद श्सेरades in busspri real-nya sir. विज़ कंपनी है? कौन कंपनी? 20 थाइनांस कंपनी है अच्छा है वह बड़ी जल्दी आद आज़ आगी है नाम भी और कंपनी भी जी कही है मैं क्या मत कर सकता हूं आपके जी हम अब बहुत के बारे में कुछ जानने आ है वो इसी कंपनी में काम करता था ना? जी हाँ वो हमारी इसी कंपनी में काम करता था और बहुत ही नेक इंसान था नेक इंसान नकली पासपोर्ट नहीं बनवाय करते हैं नकली पासपोर्ट? मैं कुछ थंजा है नहीं? जी हाँ, नकली पासपोर्ट यह देखिए कुनाल? लेकिन यह तो मुहित है? यह मैं मालूम है, यह मुहित है मुहित नहीं नकली पास्पूर तीन दिन पहले बनवाय था आपको कुछ अंदाजा है, क्यों? आप यह क्या बात कर रहे हैं? मुहित को मरे वो तो चार महीने हो चुके हैं क्या? मुहित चार मेने परले मर्ट चुका है? यहाँ, एक रोड एक्सिदेट मो उसकी मौत हो गई थी सर यह चकर क्या है मुहित परले मर्गया फिर कुनाल बंकर जिंदा हुआ और फिर उसकी मौत हो गई सर, मुझे कुछ सम्झ में नहीं या रहा है आप ज़रा इस मोहित काईटर्स देना में? जी यह लिजे थैंक्स इस मोहित काईटर्स है? जी यह शूर? यहाँ, लेकिन आप इतना चॉंक्यू रहें मैं गाड आप अवे को आणा तुम लग दर्वाजा खटखटाना चाहिए अरे यह तो बुरा मान गया है चलिए अभी दर्वाजा खटखटा लेते कोई है अंदर? यह क्या मजाक है? किसी का फोन टैप करना मजाक लगा तुझे किसी का फोन टैप ने किया किसी का फोन टैप ने किया अगर सच सच बता देगा तो जल्दी नी पड़ जाएगा और अगर जूट बोला तो मुझे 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 माप करता हो सार मैं आप यह काम तुपरा कभी ने करूं का सार 1039 57599 एन्मर कबसे टप कर रहा तो दो मैंने से किस के कहने पर किया यसब हाँ मुझे उसका नाम पता नहीं मैं तुझे से पैसे के लिए करता हूँ उसका नंबर क्या है तो देखा तो होगा ना तुने है सारी फांस्ट करीब होगा सर्ज और कुछ? और तु कुछ पता लेए साथ कुछ पता लेए साथ जब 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 हाँ ड्रक्टर सारंके हाँ ठीक है पहुंचते हैं अब लोग मुह सुझा कि यह क्यों बेटा है सारंके Boss मैंने तेयर कर लिया है मैं नोकरी छोड़ रहा हूं यह काम उससे नहीं होगा अच्छा बदब दुएश करेगा काम कुन करेगा? इदर खुनी को कौन पकड़ेगा? है ना आप लोग है ना? अरे हम लोग तो हैं डॉक्टर साब हमारी छोड़ो आप क्या सन्यास लेने वाले हो? Boss आप लोगों का डियने टेस्ट किया और टेस्ट का रिजल्ट क्या रहा? तेस्ट का रिजल्ट यह बताता है कि यह जो आदमी सोया हुआ है यही दीपक का पिता है क्या? हाँ, इन दोनों का डियने मैच होता है लेकिन दीपक तो कह रहा था कि उसके पिता की मौत चार मेने पहले हो चुकी है अभी जीत यह जो आदमी सोया हुआ है यही दीपक का पिता है और इसे मरे हुए सिर्फ दो दिन हुए चार मेने नहीं मगर सर अगर यह आदमी दीपक का पिता है तो फिर वो कौन था जिसकी मौत चार मेने पहले हुए सर मेरा तो दिमाग चक्रा रहा है दो दो गन, दो दो खुनी और अब दो बाप पिता सिर्फ एक ही होता है सिर्फ एक और अगर इस आदमी का डीएने दीपक के डीएने के साथ मैच हो रहा है तो इसका सिर्फ एक ही मतलब है कि दीपक का यही पिता है कमाल अगायती जी इस फोटो को देखके आपकी बोतिके बंद हो जाती है हाम यह बड़ी अजीब बात है चलिए हम आपके कुछ मदद कर देते हैं शायद आपको कुछ याद आजाए इस आदमी का अस्तली नाम मोहित है लो भई इन्हे तो अभी भी कुछ याद नहीं आ रहा है प्रेडी के ऐसा हो सकता है कि एक औरत अपने बच्चों के पिता को पैचाने से इनकार करते है नहीं सर ऐसा तो नहीं हो सकता मगर सर इनके पती तो चार मैंने पहले प्रेड़ गए ना हाँ प्रेडी मगर अस आदमे का डिये ने इनके बेटे दीपक से कैसे मैच हो रहा है अब इसका जवाब तो कायत्री जी दे सकती है हाँ यह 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 मेरे पती मोहेत है मगर दुनिया समझती है कि आपके पती चार मैंने पहले मर चुके है मुझे भी यही लगता था लेकिन उस दिन मॉल में अले जुकिये तो सही तो पर के आवा? मुझे उनका मुझे उनका फोन आया और उन्होंने अपने सिंदा होने की बात किसी से कहने से पना कर दिया क्यों? यही तो मेरे भी उसे पूचा और उन्होंने का कि वह मुझसे मिलने आएंगे और सब कुछ बता देंगे पर? उस वाग मेरे बबु बेटे वहाँ थे मैं जाती थी उनके होते में वह नहीं आएंगे इसलिए मैं अपने कुमरे में चली गई तुम सिद्धा हो? यह गायतरी मैं तुम्हें सब कुछ साच बतलाने ही वाला था गायतरी मेरा यकीनी करो जो इंसान अपनी पीवी को धोका दे सकता है उसका यखिन करो मैंने तुम्हें कोई धोका ने दिया गायतरी चार महीने से विद्वा की जिंदगी बिता रही हो आप जिंदा होते हुए भी खर वापिस नहीं लोटे और आप कह रहे हैं कोई धोका नहीं दिया कैसे सुधर सकती है? सुधर जाएकि दो दिन के पाद तुम्हें एक करोड रुपे मिलेंगे एक करोड रुपे? कौन देगा एक करोड रुपे? इंसुरेंस कंपनी वाले इंसुरेंस कंपनी वाले? हाँ वो क्यो देंगे एक करोड? मैंने एक इंसुरिंस करवाया कि अगर मेरी मौद किसी एक्सिरिंट में हो जाती है तो मेरी परिवार को एक करोड रुपे मिलेंगे जरा सोचो गाहितरी ये करोड रुपे में तुम जा नहीं कर सकती हो हमारी पेटी की शादी हो सकती है दीपक अपना बिजनेश शुरू कर सकता है आपने हमारी खुशी के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी थी तुम सद की खुशी है मेरी खुशी है अब मैं दुभई चाह रहा हूँ वही रहूगा अकर मुझे किसी ने यहां पर जिन्दा देख लिया तो बड़ी मुसिबत में आजाओंगा मैं वानो तुम मैंने तुझे अपना अच्छा दोस समझा और तुने मुझे धोगा दिया चीट तो करता है कि अब तु यह उपर पहुँचा दूँ नहीं! नहीं! मुझे अपाच्चाई यहीं बेसे छ़े! पूच्छा अच्छा! मुझे! मुझे लाखने हैं के रहे बढ़िया करे बादिकानी! कातरे, श्वफे यहाँ प्यूब तुमो किया हो, मुचे कुछ नहीं पता. तो ये सारा केल इंश्रЕН्स के पैसों के लिए खेला गया है. इसलिए मैंने आपको मोहित के बारे में कुछ नहीं बताया… क्योंकि मैं चानती थी, अगर दुनिया को मोहित के जिंदा होने की कहल हो जाएजी. तो हमें इंचॉरंस के पैसे नहीं मिलेंगे जो हम अपनी बेटी की शादी में खर्च करना चाहते थे हमने जो कुछ किया बस अपने परिवार की खुशियों के लिए कियो अब जड़ा पुझे पासी लगा दीजिये वैसे कि मिला अब इस दुन्या में है ही कौँ हासी आपको नहीं खुनी को चड़ाएंगे आप बताईए कि वो आदमी कौन था जो अलमारी में बैठा था जिसने गोली चलाई मोहित पर नहीं जानती उसने उसने मास्क पहन रखा था फिर भी कुछ तो याद होगा उसकी चाल ढाल से उसकी कत-काटी से कुछ हाद है आपको उसके बारे में वो आदमी ये ज़रूर कह रहा था कि मोहित ने उन्हें धोका दिया है उनके साथ इश्वास कहात हुआ है तो फिर इसे किसे आदमी के बारे में बताईए जिसे मोहित में धोका दिया हो मैंने से किसी आतमी को नहीं जाती मगर सर खुनी को कैसे पता चला की मोहित जो सब के लिए मर चुका है वो गाहितर सी मिलने आने वोला है क्योंकि उसी आतमी ने गाहितरी का फोन टैप किया था अचिपचा वहां आलमारी में जायके बैठ गया है अब हमें यह पता लगाना है कि परिवार में आद दोस्तों में ऐसा कौन सा आदमी है जिसे मोहित ने दोका दिया था सब का कच्छा चिट्धा टूड निकालते है सोचा आपने उपर बता दे कि खुणी का बता चल गया है पर खुण किसका हुआ है खुण आपके ससुर मोहित जी का हुआ है क्या तैसर कैसे हो सकते है बाबा की मौत चार महीने पहले हो चुकी थी एक एक्सिडेंट में नहीं उनकी मौत एक्सिडेंट में नहीं हुई है वो एक्सिडेंट कभी हुआ ही नहीं है उनकी मुद तो सिर्फ एक ड्रामा था ड्रामा इंशुरेंस के पैसों के लिए वाट? इंशुरेंस के पैसों के लिए? यहाँ पर पापा का खून किस ने किया? वो सकता है कि तुमने ही मारा हो मैं? मैं? हाँ तुम्हारे दिल में जो अपने सास ससूर के लिए नफरत है वो साफ दिखती है आप नेरी बीबी पर इस तरह का जूटा इल्जाम बिलकुल नहीं लगा सती है तो आप ते लगा देते आपने अपने पापा से पैसे मागे थे बिजनर शुरू करने के लिए लेकिन ये मतलब तो नहीं की बेटा बापका खून कर ते आप यह बात तो है वर रोष्ण जी आपको तो कभी यकिन हुआ नहीं भी ना इमोहिन जी की मौत हो चुकि है क्योंकि उनकी लाश का पता है नहीं चला पर कैसे यकिन हुता पर कैसे यकिन होता क्या हो मन? जी बिल्कुन तो फिर बिना लाश देखे आप मोहित के घरवालों पर इंशुरेंस का पैसा दिलवाने के लिए राजी कैसे हो गए इंशुरेंस? आप तो उसी इंशुरेंस कंपनी में काम करते हैं न? जहां से मोहित जी ने एक करोड़ रुपए का इंशुरेंस कर रहा है था देखे मोहित मेरा दोस्त था मैंने सोचे परिवार की थोड़ी मदद हो जाएक इसकी मौत के बाद जब आपको पता चला की मोहित माना नहीं है तो आपको बड़ा दक्का लगा कि आपके सबसे अच्छे दोस्त ने आपके साथ मिश्वासगात क्यों किया जी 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 आप क्या कह रहे हैं मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ ये दोगा आपसे बरदाश्त नहीं हुआ आप बदले कि आग में चलने लगे परमुका बात हैं ये आपने मुईत का खून कर दिया बोली एज क्या है कि नहीं नहीं बिल्कुल नहीं बाबीजी आप देखिये न आप कुछ बुले ये ये क्या कह रहा है अमंग जी आपने कभी कार्ड्स का कोई गेम खेला है कार्ड्स आपका मतलब ताश हाँ ताश ताश में एक पत्ता ऐसा होता है जिसे पकलू कहते है ये पकलू पूरी बादजी पलट देता है आज यहां हमारे पास भी एक ऐसा पकलू है तो आप सब के सामने सब कुछ उल्टा पुल्टा कर देगा काजल सब सुर अबना सुरेश तून हरवा बड़िचल दीपे चानियो क्यों सुरेश यह वही आद्भी है ना जिसने तुम्हे पैसे दिये थे गायत्री जी का फोन टाप करने के लिए आसर यही है वो अरे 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 उमंग जी आप इतनी मेहनत क्यों कर रहे हैं इस गन की गोलिया तो मेरे पास है क्वा जा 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 है एक पार सी आईडी के हाथ करदन पर पढ़ गया ना फिर उसे कोई नहीं चुड़ा सकता आप बोहित का खून मेरे हाथ हो गवा था पर पर मैंसे मार दी के लिए नहीं किया था मैं तो सिर्फ सज्जाना चाहता था और इसलिए तुमने गाहतरी जी का फोन टैप करवाया हाँ क्योंकि मोहित को इंस्टरंस कराये हुए एक साल भी नहीं हुआ था और इस तरह जाना को उसकी माथ हो जाना एक्सिटेंट पर मुझे शक हो गया कि कही कि कही ये बहुत बड़ा प्लान तो नहीं है और इसी प्लान को जानने के लिए तुम अलमारी में जाके बढ़ गए लेकिन सर ये तो हमारे सामने रोशन के साथ घड से बाहर चले गए थे नहीं ये मेरे साथ बहार नहीं गए इन्होंने बहाना बना दिया कि इन्हें गाहितरी जी से बहुत जुरुरी बात करनी है हाँ और इस तरह मैं वापिस घर के अंदर पहुचके हाँ नहीं चुड़ो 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 और इस तरह गलती स्वाग गोली मुहित के सहने में लग देए और फिर तुमने बाहर घरं उनके मुह में गोली चला दी? अछे में मैंने और कोई गोली नहीं चलाईती तूसरी गोली तो मोहितने खुड़ो चलाई थी उसने अपनी गन मुह में रख ली थी तुम जोट बोल रहे हो आपा खुद को क्यूं मारेंगे क्योंकि वो चाहते थे कि इंशरंस का पैसा तुम लोह को मिले इसलिए उन्हों ने अपने मुह के अंदर गन लखके गोली चलाई ताकि पूरा चैरा खराब हो जाए और लाश पहचान में ना सके क्या उन्होंने उन्होंने हमारी खुशियों के लिए अपनी जान दे दी हाँ तुम लोग अपने माबाप को चाहे कि इतना भी गलत समझो लेकिन वक्त आने पर वो लोग तुमारी खुशी के लिए अपनी जान तक दे सकते हैं माँ मुझे माफ कर दीजी आज तक मैंने कभी आप से ठीक से बात नहीं की मुझे माफ कर दीजी पेटा तुमारे मुझे माशब सुटकर बहुत कुशी हुई है अपसे मुझे भमेशा ऐसे ही बात करना अ प्लीज मुझे छोड़ देजी आप ली घूल गलती से चह लेए को दूसरी कोली मुहत चिलाई ते मैंने जहन भूज कर मुहत का खुन नहीं गिया था मुझे भाभख भरदेजी नहीं लजे भाभख कर DEE झाल झाल झाल